अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में हम टॉपिक पढ़ेंगे रैम एंड रोम का टॉपिक है। ये नाइन्थ वाला जो कंप्यूटर साइंस की बुक है, नाइन्थ में चैप्टर नंबर 4 में टॉपिक है और फर्स्ट ईयर में ये चैप्टर नंबर 5 के अंदर ये टॉपिक मौजूद है। मेन मेमोरी की जो दो टाइप्स लिखी हुई है, एक रैम एंड रोम। तो रैम एंड रोम्स, इसमें दो पार्ट में ये टॉपिक हम कवर करेंगे। पहले पार्ट में कुछ पॉइंट्स मैंने यहाँ पर सामने लिखे हुए हैं। अगर ये पॉइंट्स हमें आते हैं तो एक लॉन्ग क्वेश्चन इनसे कवर होता है और बाकी जो इससे दो लॉन्ग क्वेश्चन बनते हैं उनका 50-50% मटेरियल हमारा कवर हो जाएगा। तो पहले मैं बताता चलूं कि इसमें से तीन लॉन्ग क्वेश्चन बन कौन से सकते हैं। मैक्सिमम पॉसिबल तीन लॉन्ग क्वेश्चन बन सकते हैं इनसे। पहले, what is difference between RAM and ROM। RAM और रोम में क्या फर्क है? तो डिफरेंस जब भी लिखा जाता है, मैंने बताया लाइन लगाते हैं सेंटर में, टेबल सा बनाना है, एक साइड पे रैम को लिखेंगे, दूसरी साइड पे उसके अपोजिट पॉइंट रोम के लिखने हैं। दूसरा topic, what is RAM, explain its types। ये रैम क्या होती है, उसकी टाइप्स कितनी है। और तीसरा लॉन्ग क्वेश्चन इससे बनता है, what is ROM, explain different types of ROM। तो ये जो पॉइंट सामने अभी मैं एक्सप्लेन करने जा रहा हूं, इससे पहला लॉन्ग क्वेश्चन तो कवर हो रहा है, what is difference between RAM and ROM। दूसरे और तीसरे लॉन्ग क्वेश्चन का 50% पोर्शन के जो रैम का इंट्रोडक्शन है, रैम क्या होती है, रोम क्या होती है, वो इंट्रोडक्शन हमारा कवर हो जाएगा। तो अगर ये पॉइंट्स आते हैं तो समझ लें ये तीन लॉन्ग क्वेश्चन तकरीबन हमारे कवर हो जाएंगे। फिर उन दोनों की सिर्फ टाइप्स रह जाएंगी जो हम इसके पार्ट नंबर 2 में जो कल हमने करना है उसमें एक्सप्लेन मैं करूंगा। तो RAM stands for random access memory। RAM stands for random access memory and ROM stands for read only memory। अब इनके जो नाम है, इन नामों के अंदर भी एक पूरी कहानी छुपी हुई है। रैंडम एक्सेस का क्या मतलब है, रैम को रैंडम एक्सेस मेमोरी कहते क्यों है, why RAM is called random access memory। RAM का जो लॉजिकल एक स्ट्रक्चर है उसमें रैम की एक लॉजिकल शेप हम बना सकते हैं कि रैम में डाटा स्टोर करने के लिए बाइट्स बने होते हैं।
ये जो डब्बे से मैंने बनाए ये बाइट्स होते हैं, ये रैम के अंदर बने होते हैं। और ये बाइट्स 2, 4, 6, 8 नहीं होते बल्कि लाखों करोड़ों की तादाद में होते हैं। जितनी कैपेसिटी ज्यादा होगी, 4 GB की रैम है और 8 GB की रैम है, तो 8 GB में नंबर ऑफ बाइट्स ज्यादा होंगे, 4 GB में कम होंगे, 2 GB में उससे कम होंगे। जितनी रैम की कैपेसिटी ज्यादा होगी उतने ही नंबर ऑफ बाइट्स उसके अंदर ज्यादा होंगे। तो ये रैंडम एक्सेस को मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं कैसे इसे रैंडम एक्सेस मेमोरी कहते हैं। इसमें बाइट बने होते हैं, हर बाइट 8 बिट में डिवाइड होता है, जिनको सेल कहते हैं, और हर बाइट को एक एड्रेस मिला होता है। फॉर एग्जांपल मैं कह सकता हूं कि बाइट को एड्रेस मिला हुआ है 0 1 2 3 4, यूनिक एड्रेस होगा। तो रैंडम एक्सेस का क्या मतलब है कि सीपीयू को चाहे इस बाइट से डाटा चाहिए जो सेंटर में है, जिसका नंबर सीरियल नंबर भी सेंटर में, एड्रेस सेंटर वाला बन रहा है, चाहे स्टार्ट वाले बाइट से डाटा चाहिए चाहे एंड वाले बाइट से चाहिए। रैंडम एक्सेस का मतलब है जिसका वो एड्रेस देगा डायरेक्ट उसी बाइट से डाटा उसे मिल जाएगा, रैंडमली एक्सेस कर सकता है। दो तरह की एक्सेस होती है, एक रैंडम और एक सीक्वेंशियल। सीक्वेंशियल क्या है? फॉर एग्जांपल अगर ये सीक्वेंशियल एक्सेस है, ये 10 बाइट्स है फॉर एग्जांपल, तो सीपीयू को 10वें बाइट से डाटा चाहिए तो वो पहले इस बाइट को देखेगा, फिर ये, फिर ये, सीक्वेंस से जाएगा, फिर 10 नंबर पे पहुंचेगा, जिसमें टाइम वेस्ट होता है। रैंडम एक्सेस का क्या मतलब है कि 10वें से डाटा चाहिए, डायरेक्ट 10वें का एड्रेस दिया, उससे डाटा सीपीयू को मिल गया। तो चाहे वो पहले बाइट से डाटा ले, चाहे सेंटर वाले से, चाहे एंड वाले से, जिसका एड्रेस देगा डायरेक्ट उसी बाइट से डाटा सीपीयू तक पहुंच जाएगा। और टाइम कितना लगेगा? अगर पहले बाइट से डाटा लेने में फॉर एग्जांपल टाइम बहुत कम लगता है, मैं एक मिसाल दे रहा हूं, अगर पहले बाइट से डाटा लेने में 1 सेकंड लगता है तो सेंटर वाले से कितना टाइम लगेगा? वो भी 1 सेकंड लगेगा। एंड वाले से कितना? वो भी 1 सेकंड। तो हर बाइट जिससे डाटा लेना है इक्वल अमाउंट ऑफ टाइम में वो उससे डाटा ले सकता है। तो रैंडम एक्सेस का मतलब, रैंडम कहते हैं बेतरतीब को, कि इसकी किसी भी बाइट को डायरेक्ट एक्सेस किया जा सकता है उसका एड्रेस देकर। एक और इसकी मिसाल सीक्वेंशियल और रैंडम की मैं बता दूं कि जिस तरह हमारे मोबाइल की फोन बुक है, अगर मैंने सर तौकीर का नंबर चेक करना है तो वो सेव है सर तौकीर के नाम से। मैं सीक्वेंशियल एक्सेस से आऊं तो पहले ए वाले सारे कॉन्टैक्ट्स आएंगे, फिर बी, फिर सी, फिर कहीं जाकर मैं एस तक पहुंचूंगा, फिर एस में से SIR, तब मुझे जाकर सर तौकीर का कॉन्टैक्ट नंबर मिलेगा। तो इसमें टाइम वेस्ट होगा। और सिंपल अगर मैं उस बॉक्स में नाम टाइप कर दूं तो डायरेक्ट उनका नाम सामने आ जाएगा। तो इससे रैंडम एक्सेस कहते ही इसीलिए हैं कि इसके किसी बाइट से भी, जिस बाइट से CPU को डाटा चाहिए वो रैंडमली ले लेगा। रैंडमली कैसे? 10 का एड्रेस दिया तो पहले बाइट्स को वो नहीं देखेगा, डायरेक्ट 10 से डाटा CPU तक आ जाएगा। अगर 1000 बाइट का एड्रेस देता है तो 1000 नंबर वाले बाइट से डाटा CPU तक आ जाएगा। इसके अपोजिट सेकंड पॉइंट इसका लिखा हुआ है राम का read, it stands for read only memory. तो रीड ओनली का क्या मतलब है कि इसके अंदर जो डाटा होगा वो सिर्फ हम देख सकते हैं। जिस तरह सीडी नहीं है, सीडी का पूरा नाम होता है सीडी राम, कंपैक्ट डिस्क, एक डिस्क है, रीड ओनली मेमोरी। अब सीडी के अंदर जो कंटेंट पड़ा हुआ है उसको हम सिर्फ प्ले कर सकते हैं, देख सकते हैं, उसको सीडी के अंदर से हम चेंज या डिलीट नहीं कर सकते, जो सिंपल सीडी है। तो राम का यहां पर यही मीनिंग आ रहा है कि इसमें जो भी सेटिंग सेव हो जाएंगी, जो भी डाटा इसमें सेव होगा उसको सिर्फ रीड किया जा सकता है, that can not be change और डिलीटेड, उसको बाद में हम चेंज या डिलीट नहीं कर सकते। तो ये तो इनका एक लफ्जी मतलब है। रैंडम एक्सेस, किसी भी बाइट से डाटा चाहिए वो डायरेक्ट CPU उसका एड्रेस देकर उससे डाटा ले लेगा। रीड ओनली का मतलब कि इसके अंदर जो भी कंटेंट, जो भी मटेरियल पड़ा हुआ है वो रीड ओनली है, उसको सिर्फ हम देख सकते हैं, वो बाद में चेंज या डिलीट नहीं हो सकता। तो रैम डाटा को स्टोर कैसे करती है? टेम्परेरी डाटा को आर्जी तौर पर। अब रैम में डाटा जाता कौन है? जो जो प्रोग्राम हम ओपन करते हैं वो पहले रैम के अंदर लोड होते हैं। All programs are loaded in RAM before execution. Her programme चलने से पहले रैम के अंदर, मेन मेमोरी रैम के अंदर लोड होता है, फिर वो चलता है। अब जो प्रोग्राम इसमें लोडेड है, फॉर एग्जांपल मैं कोई गेम खेल रहा हूं, वो करंटली लोडेड है रैम के अंदर, लाइट चली जाती है, दोबारा कंप्यूटर ऑन होगा, वो गेम वहां से डायरेक्ट स्टार्ट नहीं होगी, बल्कि दोबारा नए सिरे से लगानी पड़ेगी। मैं कोई मूवी देख रहा हूं, मीडिया प्लेयर कोई खुला हुआ है, वो रैम में लोडेड है, अगर लाइट ऑफ हो जाती है, कंप्यूटर ऑफ होता है, तो जो दोबारा हम ऑन करेंगे तो वो गेम या वो मूवी वहां से शुरू नहीं होगी, बल्कि नए सिरे से हमें दोबारा उसे प्ले करना पड़ेगा। It means इसके अंदर जो भी डाटा प्रोग्राम स्टोर होगा वो परमानेंट नहीं होगा, वो टेम्परेरी होगा, और इसी वजह से इसे कहा जाता है ये वोलाटाइल मेमोरी है। RAM is also called volatile memory. Why RAM is called volatile? Because when we switched off our computer, RAM loses its contents. कि जब हम कंप्यूटर को ऑफ करते हैं तो रैम के अंदर जो मटेरियल पड़ा हुआ है, जो कंटेंट उसके अंदर जो डाटा पड़ा हुआ है, वो जाया हो जाता है, इसलिए रैम वोलाटाइल मेमोरी है। रैम को क्यों वोलाटाइल कहते हैं? क्योंकि ये डाटा को टेम्परेरी स्टोर करती है। जब कंप्यूटर को ऑफ करेंगे इसके अंदर पड़ा हुआ जो भी मटेरियल होगा वो सारा जाया हो जाएगा, इसलिए रैम को कहा जाता है ये वोलाटाइल मेमोरी है। इसके अगेंस्ट रोम ये डाटा को परमानेंटली स्टोर करती है। जो भी डाटा रोम के अंदर स्टोर होगा वो परमानेंट स्टोर होगा, और इस परमानेंट स्टोर करने की वजह से रोम को कहा जाता है ये नॉन वोलाटाइल मेमोरी है। नॉन वोलाटाइल अब कौन सी होती है? एक ऐसी मेमोरी जिसके अंदर जो मटेरियल पड़ा हो कंप्यूटर को ऑफ भी कर दें वो डाटा जाया ना हो। जिस तरह हमारी हार्ड डिस्क है, हमारे मोबाइल का मेमोरी कार्ड है, हम निकाल के रख दें, वो भी नॉन वोलाटाइल है, डाटा उसमें से जाया नहीं होगा। हार्ड डिस्क है, बेशक कंप्यूटर 2 साल ऑफ रहता है, दोबारा हम लगाते हैं, हार्ड डिस्क में जो मटेरियल पड़ा होगा वो एज it is होगा, वो कभी भी जाया नहीं करेगी। तो रोम नॉन वोलाटाइल मेमोरी है। क्यों इसे नॉन वोलाटाइल कहते हैं? क्योंकि रोम के अंदर जो भी कंटेंट होता है, चाहे हम कंप्यूटर को स्विच ऑफ भी कर दें, वो डाटा जाया नहीं होगा, इसलिए रोम को कहा जाता है ये नॉन वोलाटाइल मेमोरी है। फोर्थ पॉइंट में लिखा हुआ है कि रोम में डाटा किस टाइम पे स्टोर होता है, कब रैम के अंदर डाटा जाएगा, कब रोम के अंदर डाटा स्टोर होगा। तो रैम में भी मैंने बताया कि हर प्रोग्राम चलने से पहले रैम के इन बाइट्स में जाकर लोड होता है। तो जिस प्रोग्राम को हम चलाते हैं, जब कंप्यूटर स्टार्ट करते हैं तो रोम के अंदर जितनी बेसिक सेटिंग्स है वो सारी रैम में लोड होती हैं। फिर विंडो लोड हो रही होती है, मुख्तलिफ विंडो के लोड होने के मुख्तलिफ इंडिकेशन है। विंडोज XP में एक बार सी चलती है तो हम कह रहे हैं ये विंडो लोड हो रही है। फिर जब विंडो लोड रैम के अंदर हो गई तब वो ऑन होती है, तब हम डेस्कटॉप तक आते हैं। फिर जिस प्रोग्राम को हम चलाएंगे वो चलने से पहले रैम के अंदर लोड होगा, फिर चलेगा। तो रैम में डाटा कब स्टोर होता है? At the time of execution. जब हम किसी भी प्रोग्राम को चलाते हैं तो जब वो प्रोग्राम चलेगा तो तब रैम में स्टोर होगा।
इसके बरक्स रोम में कब डाटा स्टोर होता है, कौन स्टोर करता है? रोम जब बनती है इसमें डाटा मैन्युफैक्चरिंग टाइम पे स्टोर होता है। जब रोम चिप बनी तो कंप्यूटर की जितनी बेसिक सेटिंग्स हैं वो सारी रोम के अंदर स्टोर हो जाती हैं, जिनको बाद में हम चेंज या डिलीट नहीं कर सकते। तो इसमें डाटा स्टोर करने वाला होता है मैन्युफैक्चरर ऑफ रोम, जिसने रोम को बनाया, वही बनाते वक्त उसमें कंप्यूटर की जो जो सेटिंग्स हैं वो सारी स्टोर कर देगा। डाटा जो रैम के अंदर आएगा उसे चेंज और डिलीट किया जा सकता है। कैसे? मैंने एक एप्लीकेशन को ओपन किया, वो जाकर रैम के अंदर लोड हो गई। अब जो ही मैं क्लोज करूंगा उसे रैम से खत्म हो जाएगी। रोम में जो सेटिंग्स या जो भी डाटा हमने स्टोर कर दिया वो बाद में चेंज या डिलीट नहीं होगा। रोम की कुछ टाइप्स आई हैं जिनमें अल्ट्रावायलेट रेज और इलेक्ट्रिकल पल्सेस के जरिए डाटा चेंज और डिलीट हो जाता है, लेकिन चूंकि हम सिंपल रोम के बारे में पढ़ रहे हैं तो इसमें फिलहाल हम यही पॉइंट लिखेंगे, जो सिंपल रोम है उसमें जो डाटा एक बार स्टोर हो जाएगा वो बाद में चेंज या डिलीट नहीं किया जा सकता। तो इस फीचर की वजह से ये जो रैम का एक डाटा चेंज और डिलीट हो सकता है, इसे रीड एंड राइट मेमोरी कहते हैं। रीड एंड राइट ये दो टर्म्स हैं जो कि स्टोरेज डिवाइसेस जो भी हम पढ़ते हैं उनमें ये टर्म्स इस्तेमाल होती हैं। ये रीडिंग क्या है और राइटिंग क्या है? रीड डाटा, अब आप ये जो YouTube पे वीडियो देख रहे हैं ये आप रीड कर रहे हैं, कैसे? ऑलरेडी वहां पर सर्वर पे सेव है, आपने ढूंढ कर उस पर क्लिक किया, जो ऑलरेडी सेव चीज है उसको आप देख रहे हैं, ये आपने डाटा को रीड किया। राइट करने का क्या मतलब है? नया डाटा बीच में सेव करना। तो रीड का मतलब, अब मेरे पास मोबाइल की फोन बुक में जो कॉन्टैक्ट्स हैं, अगर ऑलरेडी किसी का कॉन्टैक्ट नंबर सेव है, मुझे जरूरत पड़ता है मैं सर्च में जाकर उसका नाम लिखता हूँ, वो कॉन्टैक्ट नंबर सामने आ जाता है। तो ये मैं कहूँगा ये मैंने रीड किया है, रीडिंग की है। राइटिंग का क्या मतलब है? नई इंफॉर्मेशन स्टोर करना, कोई नया डाटा स्टोर करना, वो राइटिंग कहलाएगा। अब रीड एंड राइट मेमोरी कैसे है कि इसके बाइट्स के अंदर जो डाटा पड़ा हुआ है, सीपीयू उस डाटा को ले भी सकता है, उसकी तरफ डाटा भेज भी सकता है। सीपीयू रैम से डाटा ले भी सकता है, रैम की तरफ डाटा भेज भी सकता है। तो इसलिए कहा जाता है रैम को ये रीड एंड राइट मेमोरी है, सीपीयू इस पे दोनों ऑपरेशन परफॉर्म कर सकता है। इसके बरक्स रोम रीड ओनली मेमोरी है। रीड ओनली का क्या मतलब कि इसके अंदर पड़ा हुआ जो भी कंटेंट है उसको सिर्फ हम देख सकते हैं, सिर्फ चेक कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं, उससे हम चेंज या डिलीट नहीं कर सकते, अल्टर नहीं कर सकते, इसलिए रोम रीड ओनली मेमोरी है।
रैम की दो टाइप्स हमारे सिलेबस में लिखी हुई है, एक डी रैम एक एस रैम, और राम की तीन टाइप्स हैं, पी राम, ई पी राम और डबल ई पी राम। ये हमारे इस टॉपिक का जो पार्ट 2 है उसमें हम इन दोनों की टाइप्स पढ़ेंगे। तो जब रैम का ये जो सेकंड लॉन्ग क्वेश्चन यहाँ पर मैंने लिखा है what is RAM explain its type, तो इसका ये वाला पोर्शन हमारा इन्हीं पॉइंट्स के साथ कवर हो जाता है। और क्वेश्चन नंबर 3 का ये पार्ट what is Ram, किस तरह से what is RAM का यही आंसर है, इसको पैराग्राफ बनाकर हमने लिखना है, वो सारा इंट्रोडक्शन बन जाएगा रैम का, उसमें सब कुछ मेंशन करना है कि ये वोलाटाइल मेमोरी है, इसे क्यों वोलाटाइल कहते हैं, एमसीक्यूज में भी आ सकता है कौन सी मेमोरी वोलाटाइल है कौन सी मेमोरी नॉन वोलाटाइल है, और अगर वोलाटाइल है तो क्यों है, कौन कौन सी मेमोरी जिसका फीचर ये हो कि डाटा ज़ाया हो जाए उसे वोलाटाइल, तो उसमें बहुत सारे नाम आ सकते हैं। एक हमने पढ़ा है ये रजिस्टर भी वोलाटाइल में आता है, रजिस्टर ये भी एक फास्ट मेमोरी होती है, चैप्टर नंबर 5 का ही टॉपिक है, उसमें हम पढ़ेंगे। इसके बाद डी रैम, ये जो रैम है ये भी वोलाटाइल है, एस रैम ये भी वोलाटाइल है, इसमें भी जो डाटा होता है वो जब कंप्यूटर को ऑफ करेंगे, जो रैम की ये दोनों टाइप्स हैं, कंप्यूटर को ऑफ करेंगे तो वो डाटा ज़ाया कर देंगे। तो बहुत सारी ऐसी टाइप्स हमारे सामने आएंगी जो वोलाटाइल है, बहुत सारी मेमोरीज। अभी मैंने रजिस्टर का नाम लिया तो वो भी इसी चैप्टर का, चैप्टर 5 का टॉपिक है, वो इंशाल्लाह हम बाद में पढ़ेंगे। तो इन पॉइंट्स को अगर हम याद कर लें तो हमारे ये जो दो बाकी रिमेनिंग लॉन्ग क्वेश्चन है ये 50% हमारे लॉन्ग क्वेश्चन कवर हो जाएंगे। तो ये हमारा आज का टॉपिक है, इसका पार्ट 1 हमने किया, कल इंशाल्लाह पार्ट नंबर 2 करेंगे। Thank you so much.